नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's blog पर। दोस्तों, आज की अपनी इस वीडियो में हम सभी इस boat lily या rhoeo plant या rhoeo plant भी कुछ लोग बोलते हैं, इसकी propagation के ऊपर बात करेंगे। बहुत ही खूबसूरत प्लांट है ये और ऑर्नामेंटल प्लांट्स की लिस्ट में अगर कोई प्लांट बहुत ही इजी टू मेंटेनेंस और इजी टू ग्रो है तो आप boat lily को जो है वो सबसे ऊपर रख सकते हैं। ये एक ब्राइट लाइट के अंदर चलने वाला प्लांट है। हालांकि जो है अगर आप इसको तीन चार घंटे की धूप में भी रख देंगे तो बहुत ज़्यादा जो मई जून की तेज़ धूप होती है जिसके अंदर बिल्कुल झुलसाने वाली गर्मी होती है, उसके अंदर इनके पत्ते तो थोड़ा बर्न होते हैं, लेकिन अदर टाइम्स पर अगर इसको तीन चार घंटे की धूप मिलती है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली है, आपका ये प्लांट अच्छे से चलता रहता है। वरना सबसे अच्छा ये है कि आप अपने प्लांट को ब्राइट लाइट में रखिए दिन भर के, या फिर जो है आप अपने घर के उस हिस्से में गार्डन के रख सकते हैं जहां पर मॉर्निंग की एक दो घंटे की या इवनिंग की एक दो घंटे की धूप लगे, बाकी पूरा दिन ये ब्राइट लाइट में रहे। ये तो है आपके इस प्लांट के लोकेशन की बात। रही बात इसकी वैरायटीज़ के बारे में, तो इस प्लांट की टोटल तीन वैरायटीज आप सभी को देखने को मिलेंगी। पहली वैरायटी जिसके अंदर पत्ते छोटे होते हैं और उनके दो कलर होते हैं, ऊपर की तरफ ग्रीन और नीचे की तरफ पर्पल। बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन बनता है इनका। और इस तरीके से जब आप इनको अपने गार्डन के अंदर रखते हैं तो बहुत ही प्यारा सा लुक निकल के आता है। इसकी दूसरी वैरायटी जो है वो भी बिल्कुल जो है कलर कॉम्बिनेशन में बिल्कुल इसी के जैसे है। ऊपर की तरफ जो है इसके पत्ते ऐसे ग्रीन हैं और पीछे की साइड में जो है इस तरीके से पर्पल कलर। बहुत ज़्यादा देखने में ये भी खूबसूरत लगता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसके पत्ते बहुत बड़े-बड़े होते हैं। इसकी जो तीसरी वैरायटी है ये ट्राई कलर की होती है। तीन कलर इसके अंदर पाए जाते हैं। पहला आपका जो है ये ग्रीन और वाइट और पीछे की साइड में लाइट पिंक या पर्पल। तो ये तीन के तीनों ही बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगते हैं। अगर इनकी सॉइल रिक्वायरमेंट के बारे में बात किया जाए तो वेल ड्रेन सॉइल पसंद करते हैं। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा रेत और एक हिस्सा कंपोस्ट मिलाकर आप इनके लिए सॉइल मिक्सचर बनाइए। और अगर बात करी जाए आपके इस प्लांट की वाटरिंग रिक्वायरमेंट की, तो जब गर्मियाँ तेज़ हों तो थोड़ा मिस्टिंग करके वाटरिंग कर दीजिए तीसरे चौथे दिन। और पानी तो जो है आप अपनी मिट्टी को चेक करके ही दीजिए, चाहे आपका प्लांट गर्मियों के अंदर आप पानी दे रहे हैं या फिर अदर सीजन में। विंटर के अंदर तो इनकी वाटरिंग रिक्वायरमेंट बहुत कम हो जाती है। एक बार पानी देने के बाद हफ्तों हफ्तों बाद तक जो है आपको पानी देना पड़ता है। लेकिन गर्मी, बरसात और अदर टाइम पर जो है आप अपनी मिट्टी को चेक कर लीजिए। अगर मिट्टी मॉइस्ट हो तो पानी देने की ज़रूरत नहीं है। मिट्टी के अंदर मॉइस्चर एक इंच तक ना होने पर आप पानी ज़रूर दे दीजिए।
अगर बात रही इसको फर्टिलाइज़र देने की, तो इस शेप में जब ये क्रिएट कर लेगा अपना ये वाला शेप, तो आप इसको सॉलिड फर्टिलाइज़र तो कतई नहीं दे सकते हैं। पत्तों के ऊपर आप जो है ऐसा कोई फर्टिलाइज़र यूज कीजिए जो पत्तों के ऊपर आप मिस्टिंग करके दे दीजिए और स्प्रे की वजह से जो है पत्ते उसको एब्जॉर्ब करके अच्छे से ग्रोथ कर पाएँ। तो मैं सागरिका का सीवीड एक्सट्रैक्ट जो होता है उसका स्प्रे कभी कभार कर देता हूँ इसके ऊपर, लगभग जो है महीने में एक आध बार। कोई ज़रूरी भी नहीं है कि आप करें ही। ये नॉर्मल सा फर्टिलाइज़र जिसके अंदर आप इसको प्रोपोगेट करते हैं उसी के अंदर ये जो है अच्छे से ग्रोथ वगैरह जो है वो करता रहता है। लेकिन अगर आप अच्छे से केयर करना चाहते हैं तो आप सागरिका का सीवीड एक्सट्रैक्ट है या फिर आपके पास ह्यूमिक एसिड हो या फिर होममेड जो आपका कंपोस्ट टी बनाते हैं आप, कंपोस्ट से लिक्विड फर्टिलाइज़र, वो भी आप अपने इस प्लांट को दे सकते हैं। चलिए बात हो गई इसकी केयर के ऊपर। तो अब सनलाइट के बारे में मैंने पहले ही बता दिया था। अब इसके propagation के ऊपर बात कर लेते हैं। तो इसके propagation के लिए मैंने जो मिट्टी ली है ये मेरी नॉर्मल वो सॉयल है जिसके अंदर मैं अपने प्लांट्स लगाता हूँ। एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा कंपोस्ट और एक हिस्सा जो है सैंड के साथ। तो ये मेरी मिट्टी पहले से बनी हुई रखी हुई थी, तो मैं इसको अलग से मिट्टी इसके लिए नहीं तैयार कर रहा हूँ। अगर आपको प्रोपोगेट करना हो तो सिंपली आप जो है सैंड में भी प्रोपोगेट कर सकते हैं या एक हिस्सा मिट्टी और एक हिस्सा खाद लेकर प्रोपोगेट कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे मेरे पास ऑलरेडी ये मिट्टी बनी हुई थी और थोड़ा पुरानी मिट्टी तैयार की हुई रखी हुई है, तो ये अच्छी भी है, तो इसी के अंदर मैं इसको प्रोपोगेट करूँगा। रही बात जो है सबसे मेन चीज़, इसकी कटिंग कौन सी लेनी है, तो आप अपने प्लांट से जब कटिंग ले रहे हो तो आप ध्यान दीजिए कि इसके नीचे वाले स्टेम इस तरीके से कुछ हो जाते हैं जहां पर एरियल रूट्स भी निकली होती हैं। अगर आप चाहें एरियल रूट वाला पार्ट अगर आपको मिल जाए तो उससे भी आप प्रोपगेट कर सकते हैं, या फिर अगर आपको एरियल रूट्स नहीं मिलती हैं और इस तरीके की स्टेम मिल जाती है, जैसा कि मैंने ये ट्राई कलर से लिया हुआ है, तो इसमें ये जो स्टेम है यहाँ पर दो तीन नोड मुझे मिल गए हैं बिना पत्तों के, इनसे भी प्रोपोगेट हो जाएगा। अगर आप जो है विदाउट एरियल रूट्स जो है ले रहे हैं कोई स्टेम, तो कोशिश ये कीजिए कि वो मैच्योर होनी चाहिए। थोड़ा पुरानी होगी तो अच्छा रहेगा, वरना अगर नहीं होगी तो ये स्टेम जो होते हैं बड़े नाजुक से होते हैं और जैसे ही ओवर वाटरिंग होती है तुरंत वो गल जाते हैं। यहाँ पर मैंने जो ली है ये स्टेम अपनी, तो है तो ये भी थोड़ी नाजुक सी ही, आप इससे मोटी ही लीजिए जैसे इस तरीके से। लेकिन मेरा ये वाला जो पॉट है इसके अंदर अभी सारे के सारे जो हैं वो नए नए पप्स निकल रहे हैं, तो ये भी लग जाएगी, बस हमको थोड़ा वाटरिंग वगैरह का ध्यान देना पड़ेगा। वैसे तो हम जो भी कटिंग लेते हैं वहाँ नीचे की साइड में फंगिसाइड ज़रूर लगा लेते हैं, जिससे किसी भी तरीके का फंगस जो है वो ना पनपे। लेकिन अगर आप इसको विदाउट फंगिसाइड भी प्रोपगेट कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। किसी भी तरीके के आपको रूटिंग हार्मोन का इस्तेमाल नहीं करना है, लेकिन अगर आप चाहें तो आपके पास एलोवेरा हो तो उसकी पत्तियों का जो जेल निकलता है वो आप यहाँ नीचे की साइड में लगा सकते हैं, या फिर आपके घर में दालचीनी हो या फिर हनी हो, मधु, तो शक जिसको आप शहद बोलते हैं, उसको भी आप यहाँ नीचे की साइड में लगा सकते हैं। तो आप होममेड जो आपके रूटिंग हार्मोन्स हैं उनका इस्तेमाल कीजिए, कोई अदर केमिकल रूटिंग हार्मोन का आपको इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मेरे पास जो स्टेम्स हैं, विदाउट किसी फंगिसाइड या विदाउट रूटिंग हार्मोन मैं इनको प्रोपोगेट करूंगा। तो ये मेरी मिट्टी जो है, मैंने आप सभी को पहले ही दिखा दिया कि ये मेरी पुरानी मिट्टी है जिसके अंदर मेरे प्लांट्स लगे हुए थे। तो इसी के अंदर जो है इस तरीके से हम अपने कुछ नोट्स हमारे अंदर जाने चाहिए जहां से जो है अंदर रूटिंग आसानी से हो जाए। और जैसे ही रूटिंग हो जाएगी हमारा प्लांट जो है आसानी से प्रोपोगेट हो जाएगा। और बहुत ही इजीली रूटिंग होती है इसकी, एक हफ्ते के अंदर जो है इसके अंदर जो है वो जड़ें निकलना शुरू हो जाती हैं। और ये जो बरसात का टाइम आने वाला है इसके अंदर इनकी रूटिंग का जो प्रोसेस होता है वो थोड़ा इन्हेंस हो जाता है और भी जल्दी जो है, मतलब जो मैं टाइम आपको बता रहा हूँ एक हफ्ते के अंदर, उससे पहले भी इसके अंदर अच्छे से रूटिंग हो जाती है। तो मैं इसके अंदर ये अपना ट्राई कलर इधर दो, दो प्लांट में इसके इस कटिंग इसकी डाल रहा हूँ और ट्राई कलर को इधर अकेले लगाऊंगा। हमारे बहुत से दोस्त इस कंफ्यूजन में रहते हैं कि हमें अपने इस प्लांट की कटिंग कब लगानी चाहिए। तो वैसे तो ये किसी भी टाइम पर बहुत इजीली प्रोपेगेट हो जाता है, चाहे आप विंटर के अंदर ही क्यों ना प्रोपेगेट करें, लेकिन जो बेस्ट टाइम इसका शुरू होता है propagation का वो मार्च से लेकर जो है आपका नवंबर तक का होता है, क्योंकि ये उसका ग्रोइंग पीरियड होता है। दोस्तों यहाँ हमारी कटिंग लग चुकी है, तो अब मैं ऊपर से पानी दूंगा और मैंने जो वाटरिंग मुझे करनी है उसके अंदर मैंने जो है वो साफ का फंगिसाइड मिला लिया है, क्योंकि मैंने किसी भी तरीके का फंगिसाइड जो है अपनी कटिंग के नीचे वाले पार्ट में नहीं लगाया है। तो उसके बाद जो है इस तरीके से हमको हल्की सी ही वाटरिंग कर देनी है और उसके बाद जो है मिट्टी को सूखने नहीं देना है, मिट्टी को मॉइस्ट रखना है जिससे हमारी कटिंग चल जाए, लेकिन ओवर मॉइस्ट नहीं होनी चाहिए वरना आपकी कटिंग गलकर खराब भी हो सकती है। और रही बात इसको रखना कहाँ पे है, ऐसी जगह पर रखिए जहां पर पूरी, पूरे दिन की शेड मिले इनको एक हफ्ते तक। उसके बाद जो है आप इसको ब्राइट लाइट में एक हफ्ते के बाद शिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि एक हफ्ते के बाद इसके अंदर अच्छे से रूटिंग हो जाती है। तो इस तरीके से हम अपने rhoeo plant को, boat lily को या rhoeo plant को प्रोपगेट कर सकते हैं आसानी से। इससे ढेर सारे नए पौधे बना सकते हैं। हैंगिंग बास्केट के अंदर बहुत ज़्यादा देखने में खूबसूरत लगता है। अगर आप हैंगिंग बास्केट बनाने का सोच रहे हो तो कॉम्बिनेशन बनाइए इसके ट्राई कलर का और ये वाले का। देखिए अभी से ही ये दोनों बगल बगल रखे हुए हैं तो कितने ज़्यादा खूबसूरत लग रहे हैं। तो इस तरीके से जब कॉम्बिनेशन बनेगा तो बहुत ही प्यारा लगता है। कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.